एक गौ लेखक परिचय। लेखक JAINENDRA KUMAR। JAINENDRA KUMAR जी का जन्म 2 जनवरी 1905 ई में कौड़ियारगंज जिला अलीगढ़ में हुआ। आपकी प्रारंभिक शिक्षा हस्तिनापुर तथा उच्च शिक्षा काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हुई। आपने असहयोग आंदोलन में भाग लिया था। आपको गिरफ्तार करके जेल भी भेजा गया। निधन 24 दिसंबर 1988 में हुई। उपन्यास तथा कहानी दोनों क्षेत्रों में आपको ख्याति मिलती है। परख, सुनीता, त्यागपत्र, कल्याणी, सुखदा, विवर्त व्यतीत आदि आपके कई उपन्यास प्रकाशित हुए हैं। कहानी के क्षेत्र में भी आपका प्रचुर योगदान है। फांसी, वातायन, दी चिड़िया, पाजेब, जयसंधि कई कहानी संकलन प्रकाश में आ चुके हैं। आपकी कहानियों में प्रेम, वात्सल्य, क्रांति, राष्ट्रीयता, दर्शन आदि की अभिव्यक्ति हुई है। तारांकन तारांकन तारांकन। हिसार और उसके आसपास के हिस्से को हरियाणा कहते हैं। यहाँ के लोग खूब तगड़े होते हैं, गाय बैल और भी तंदुरुस्त और कद्दावर होते हैं। यहाँ की नस्ल मशहूर है। उसी हरियाणा के एक गांव में एक जमींदार रहता था। दो पुश्त पहले उसके घराने की हातात थी, घी दूध, बाल बच्चे थे, मान प्रतिष्ठा थी। पर धीरे धीरे अवस्था बिगड़ गई। आज हीरा सिंह को यह समझ नहीं आता है कि अपनी बीवी, दो बच्चे, खुद और अपनी सुंदरिया गाय की परवरिश कैसे करें। राज की अमलदारी बदल गई है और लोगों की निगाहें भी फिर गई है। शहर बड़े से और बड़े हो गए हैं और वहां ऐसी ऊंची ऊंची हवेलियों खड़ी हो जाती है कि उनकी ओर देखा भी नहीं जाता। कल कारखाने और पुतलीघर खड़े हो गए हैं। बाइसिकलें और मोटरें आ गई है। इनसे जिंदगी तेज पड़ गई है और बाजार में महंगाई आ गई है। इधर गांव उजाड़ हो गए हैं और खुशहाली की जगह बेचारगी फैल रही है। हरियाणा के बैल खूबसूरत तो अब भी मालूम होते हैं और उन्हें देखकर खुशी भी होती है, लेकिन अब उनकी उतनी मांग नहीं है। चुनाचे हीरा सिंह भी अपने बाप दादाओं के समान जरूरी आदमी अब नहीं रह गया है। हीरा सिंह को बहुत सी बातें बहुत कम समझ में आती है। यह आंखें फाड़कर देखना चाहता है, यह क्या बात है कि उसके घराने का महत्व इतना कम रह गया है। अंत में उसने सोचा कि यह भाग्य है, नहीं हो और क्या। उसकी गाय सुंदरिया डीलडौल में इतनी बड़ी और इतनी तंदुरुस्त थी कि लोगों को ईर्ष्या होती थी। उसी सुंदरिया को अब हीरा सिंह ठीक ठीक खाना नहीं जुटा पाता था। इस गाय पर उसे गर्व था। बहुत ही मोहब्बत से उसे उसने पाला था। नन्ही बछिया थी। तब से वह हीरा सिंह के यहाँ थी।
हीरा सिंह को अपनी गरीबी का अपने लिए इतना दुख नहीं था जितना उस गाय के लिए। जब उसके भी खाने पीने में तोड़ आने लगी तो हीरा सिंह के मन को बड़ी विधा हुई। क्या वह आको बेच दे। इसी गाँव के पटवारी ने दी सौ रुपये उस गाय के लगा दिए थे। दो सौ रुपये थोड़े नहीं होते। लेकिन अव्वल तो सुंदरिया को देवे कैसे? इसमें उसकी आत्मा दुखती थी। फिर इसी गाँव में सुंदरिया दूसरे के यहाँ बंदी रहे और हीरा सिंह अपने बाप दादों के घर बैठा टुकुर टुकुर देखा करे, यह हीरा सिंह से कैसे सहा जाएगा। उसका बड़ा लड़का जवाहर सिंह बड़ा तगड़ा जवान था। उन्नीस वर्ष की उम्र थी, मसे भीगी थी, पर इस उम्र में अपने से घोड़े को कुछ नहीं समझता था। सुंदरिया गाय को मौसी कहा करता था। उसे मानता भी उतना ही था। हीरा सिंह के मन में दुर्दिन देखकर कभी गाय को बेचने की बात उठती थी तो जवाहर सिंह के डर से रह जाता था। ऐसा हुआ तो जवाहर डंडा उठाकर रार मोल लेकर उसकी फिर वहाँ से खोलकर नहीं ले जाएगा, इसका भरोसा हीरा सिंह को नहीं था। जवाहर सिंह उजड़ ही तो है सुंदरिया के मामले में, भला वह किसी को सुनने वाला है। ऐसे नाहक रार के बीज बच जाएँगे और क्या। पर दुर्भाग्य भी सिर पर से टलता न था। पैसे पैसे को तंगी होने लगी थी। तो सब भुगत लिया जाए पर अपने आश्रित जनों को भूख भुगती जाए। एक दिन जवाहर सिंह को बुलाकर कहा, मैं दिल्ली जाता हूँ। वहाँ बड़ी बड़ी कोटियाँ हैं, बड़े बड़े लोग हैं। हमारे गाँव के कितने ही आदमी वहाँ रहते हैं, सो कोई नौकरी मिल ही जाएगी। नहीं तो तुम ही सोचो, ऐसे कैसे काम चलेगा। तुम यहाँ देख भीड़ रखना, वहाँ ठीक होने पर तुम सबको बुला लूँगा। दिल्ली जाकर एक सेठ के यहाँ चौकीदार की नौकरी उसे मिल गई। हवेली के बाहर डयोडी में एक कोठरी रहने को भी मिल गई। एक रोज सेठ ने हीरा सिंह से कहा, तुम तो हरियाणा की तरफ के रहने वाले हो ना, वहाँ की गायें बड़ी अच्छी होती हैं। हमें दूध की तकलीफ है, उधर की एक गाय का बंदोबस्त हमारे लिए करके दी। हीरा सिंह ने पूछा, कितने दूध की और कितनी कीमत की चाहिए? सेठ ने कहा, कीमत जो मुनासिब हो देंगे, पर दूध थन के नीचे खूब होना चाहिए। गाय खूब सुंदर व तगड़ी होनी चाहिए। हीरा सिंह सुंदरिया की बात सोचने लगा। उसने कहा, एक है तो मेरी निगाह में, पर उसका मालिक बेचे तब है। सेठ ने कहा, कैसी गाय है? हीरा सिंह ने कहा, गौ तो ऐसी है कि मां समान और दूध देने में कामधेनु। पंद्रह सेर दूध उसके तले उतरता है। सेठ ने पूछा, तो उसका मालिक किसी शर्त पर नहीं बेच सकता?
हीरा सिंह, उसके दो सौ रुपये लग गए हैं। सेठ, दो सौ चलो पांच हम और ज्यादा देंगे। पांच रुपये और ज्यादा की बात सुनकर हीरा सिंह को दुख हुआ। वह कुछ शर्म से और कुछ ताने में मुस्कुराया भी। सेठ ने कहा, ऐसी भी क्या बात है, दी चार रुपये और बढ़ती दे देंगे बस। हीरा सिंह ने कहा, अच्छी बात है, मैं कहूंगा। हीरा सिंह को इस घड़ी दुख बहुत हो रहा था। एक तो इसलिए कि वह जानता था कि गाय बेचने के लिए यह राजी होता जा रहा है। दूसरे, दुख इसलिए भी हुआ कि उसने सेठ से सच्ची बात नहीं कही। सेठ ने कहा, देखो, गाय अच्छी है और उसके तले पंद्रह सेर दूध पक्का है, तो पांच दस रुपए के पीछे बात कच्ची मत करना। हीरा सिंह ने तब लज्जा से कहा, जी, सच्ची बात यह है कि गाय वह अपनी ही है। सेठ जी ने खुश होकर कहा, तब तो फिर ठीक बात है, तुम तो अपने आदमी ठहरे। तुम्हारे लिए जैसे दो सौ वैसे ही पांच, गाय कब ले आओगे? मेरी राय में आज ही चले जाओ। हीरा सिंह शर्म के मारे कुछ न बोल सका। उसने सोचा था कि गौ आखिर बेचनी तो होगी ही, अच्छा है कि वह गांव से दूर कहीं ऐसी जगह रहे, रुपए पांच कम पांच ज्यादा यह कोई ऐसी बात नहीं, पर गांव के पटवारी के यहाँ तो सुंदरिया उससे दी ही न जाएगी। उसने सेठ के जवाब में कहा, जो हुक्म, मैं आज हो चला जाता हूँ, लेकिन एक बात है, मेरा लड़का जवाहर राजी हो जाए तब है। वह लड़का अक्खड़ है और गाय को प्यार भी करता है। सेठ ने समझा, यह कुछ और पैसे पाने का बहाना है। बोला, अच्छा, दो सौ पाँच ले लेना। चलो, दो सौ सात ही सही, पर गाय लाओ तो दूध पंद्रह मेर पक्के को शर्त है। हीरा सिंह लाज से गड़ा जाने लगा। वह कैसे बताए कि रुपए की बात बिल्कुल नहीं है, तिस पर ये सेठ तो उसके अन्नदाता है, फिर ये ऐसी बातें करते हैं। उसे जवाहर की तरफ से सचमुच शंका थी, लेकिन इन गरीबी के दिनों में गाय दिन पर दिन एक समस्या होती जाती थी। उसकी रखना भारी पड़ रहा था। पर अपने तन क्या काटा जाता है, काटते कितनी वेदना होती है, वही हीरा सिंह का हाल था। सुंदरिया क्या केवल एक गौ थी, वह तो गौ माता थी, उसके परिवार का अंग थी, उसी को रूपे के मोल बेचना आसान काम न था। पर हीरा सिंह को यह ढाढ़स था कि सेठ के यहाँ रहकर गौ उसकी आंखों के आगे तो रहेगी, सेवा टहल भी यहाँ वह गौ की कर लिया करेगा, उसकी टहल करके यहाँ उसके चित्त को कुछ तो सुख रहेगा। तब उसने सेठ से कहा, रुपए की बात बिल्कुल नहीं है सेठ जी, वह लड़का जवाहर ऐसा ही है, पूरा बेबस जीव है।
खैर, आप कहें तो आज मैं जाता हूँ। उसे समझा बुझा सका तो गौ को लेता ही आऊँगा। उसका नाम हमने सुंदरिया रखा है। हाँ, लेते आना। पर पंद्रह सेर की बात है न। इत्मीनान हो जाए तब सौदा पक्का रहेगा, कुछ रुपए चाहिए तो ले जाओ। हीरा सिंह बहुत ही लज्जित हुआ उसकी गौ के बारे में। वे एतवारी उसे अच्छी नहीं लगती थी। उसने कहा, जी रुपए कहाँ जाते हैं, फिर मिल जाएंगे, पर यह कहे देता है कि वह एक ही है। मुकाबले की दूसरी मिल जाए तो मुझे जो चाहो कहना। सेठजो ने स्नेहभाव में दो सौ रुपये मांगकर उसी वक्त हीरा सिंह को थमा दिए और कहा, देखो हीरा सिंह, आज ही चले जाओ और गाय कब तक आ जाएगी? परसों तक। हीरा सिंह ने कहा, यहाँ से पचास कोस गांव है, तीन रोज तो आने जाने में लग जाएंगे। सेठ जी ने कहा, पचास कोस, तीस कोस की मंजिल एक दिन में की जाती है, तुम मुझको क्या समझते हो? तीस कोस की मंजिल सेठ पैदल एक दिन छोड़ तीन दिन में भी कर ले तो हीरा सिंह जाने। लेकिन वह कुछ बोला नहीं। सेठ ने कहा, अच्छा, तो चौथे दिन गाय यहाँ आ जाए। हीरा सिंह ने कहा, जी, कम से कम पांच रोज तो लगेंगे ही। सेठ ने कहा, पांच। हीरा सिंह ने विनीत भाव से कहा, दूर जगह है सेठ जी। सेठ ने कहा, अच्छी बात है, देर मत लगाना, यहाँ काम का हर्ज होगा, जानते हो। खैर, इन दिनों तुम्हारी तनख्वाह न काटने को कह देंगे। हीरा सिंह ने जवाब में कुछ नहीं कहा और वह उसी रोज चला भी गया। ज्यों त्यों जवाहर सिंह को समझा बुझाकर गाय वह आया देखकर सेठ बड़े खुश हुए। सचमुच वैसी सुंदर स्वस्थ गौ उन्होंने अब तक न देखी थी। हीरा सिंह ने खुद उसे सानी पानी किया, सहलाया और अपने हाथों से उसे दुहा दूध पंद्रह सेर से कुछ ऊपर ही बैठा। सेठ जी ने दी सौ के ऊपर सात रुपये होरा को दिए और अपने घोसी को बुलाकर गौ उसके सिपुर्द की। रुपए तो लिए, लेकिन हीरा सिंह का जी भरा आ रहा था। जब सेठ जी का घोसी गाय को ले जाने लगा, तब गाय उसके साथ चलना ही नहीं चाहती थी। घोसी ने झल्लाकर उसे मारने को रस्सी भी उठाई, लेकिन सेठ जी ने मना कर दिया। वह गौ इतनी भोली मालूम होती थी कि सचमुच घोसी का हाथ भी उसे मारने की हिम्मत से ही उठ सका था। अब जब वह हाथ इस भांति उठ करके भी रुका रह गया तब घोसी को खुशी हुई, क्योंकि गौ की आंखों के कोने में गाढ़े गाढ़े आंसू भर रहे थे। वे आंसू धीमे धीमे बहने भी लगे। हीरा सिंह ने कहा, सेठ जी, इस गौ की नौकरी पर मुझे कर दीजिए, चाहे तनख्वाह में दी रुपए कम कर दीजिएगा। सेठ जी ने कहा, हीरा सिंह, तुम्हारे जैसा ईमानदार चौकीदार हमें दूसरा कौन मिलेगा? तनख्वाह तो हम तुम्हारी एक रुपया और बढ़ा सकते हैं, पर तुमको ड्योढ़ी पर ही रहना होगा। उस समय हीरा सिंह को बहुत दुख हुआ। यह दुख इस बात से और डहस हो गया कि सेठ का विश्वास उस पर है।
वह गौ को संबोधन करके बोला, जाओ बहिनी, जाओ। गौ ने सुनकर मुंह जरा ऊपर उठाकर हीरा सिंह की तरफ देखा, मानो पूछती हो, जाऊं? तुम कहते हो जाऊं। हीरा सिंह उसके पास आ गया। उसने गले पर थपथपाया, माथे पर हाथ फेरा, गलबंद सहलाया और कांपती वाणी में कहा, जाओ बहिनी सुंदरिया, जाओ। मैं कहीं दूर थोड़े ही हूं, मैं तो यहाँ ही हूं। हीरा सिंह के आशीर्वाद में भीगती हुई घी चुप खड़ी थी। जाने की बात पर जरा मुंह ऊपर उठाया और भरी आंखों से उसे देखती हुई मानो पूछने लगी, जाऊं? तुम कहते हो जाऊं। हीरा सिंह ने थपथपाते हुए पुकार कर कहा, जाओ बहिनी, सोच ना करो। फिर घोसी को आश्वासन देकर कहा, तो अब ले जाओ, अब चली जाएगी। यह कहकर हीरा सिंह ने गाय के गले की रस्सी अपने हाथों उस घोसी को थमा दी। गाय फिर चुपचाप डग डग उसी के पीछे पीछे चली गई। हीरा सिंह एकटक देखता रहा। उसने आंसू नहीं आने दिए। हाथ के नोटों को वह जोर से पकड़े रहा। नोट पर वह मुट्ठी इतनी जोर से कस गई कि अगर उन नोटों में जान होती तो बेचारे रो उठते। वे कुचले कुचलाए मुट्ठी में बंधे रह गए। उसके बाद सेठ जी वहां से चले गए और हीरा सिंह भी चलकर अपनी कोठरी में आ गया। कुछ देर वह उस हवेली की ड्योढ़ी के बाहर शून्य भाव में देखता रहा। भीतर हवेली थी, यह तुम्हारे है, बाहर बिछा शहर था, उसके पार खुता मैदान और खुली हवा थी और उनके बीच में आने जाने का रास्ता छोड़े हुए फिर भी उस रास्ते को रोके हुए यह ड्योढ़ी थी। कुछ देर तो उसे देखता रहा, फिर मुंह झुकाकर हुक्का गुड़गुड़ाने लगा। अनबूझ भाव वह इस व्याप्त विस्तृत शून्य में देखता रह गया। लेकिन अगले दिन गड़बड़ उपस्थित हुई। सेठ जी ने हीरा सिंह को बुलाकर कहा, यह तुम मुझे धोखा तो नहीं देना चाहते? गाय के नीचे सवेरे पांच सेर भो तो दूध नहीं उतरा, शाम को भी यही हाल रहा। मेरी आंखों में तुम धूल झोंकना चाहते हो। हीरा सिंह ने बड़ी कठिनाई से कहा, मैंने तो पंद्रह सेर ऊपर दुहकर आपके सामने दे दिया। दे दिया होगा, लेकिन अब क्या बात हो गई? तुमने उसे कोई दवा तो नहीं खिला दी है? हीरा सिंह का जी दुख और ग्लानि से कठिन हो आया। उसने कहा, दया मैंने नहीं खिलाए और कोई दवा दूध ज्यादा नहीं निकलवा सकती इसके आगे और मैं कुछ नहीं जानता। सेठ जी ने कहा, तो जाकर अपनी गाय को देखो, अगर दूध नहीं देती तो मुझे मुफ्त का जुर्माना भुगतना है।
हीरा सिंह गाय के पास गया। वह उसकी गर्दन से लगकर खड़ा हो गया। उसने गाय को चूमा, फिर कहा, सुंदरिया, तू रुसवाई क्यों कराती है? तेरे बारे में किसी से धोखा करूंगा। गाय ने उसी भांति मुंह ऊपर उठाया, मानो पूछा, मुझे कहते हो? बोलो, मुझे क्या कहते हो? हीरा सिंह ने घोसी से कहा, बंटा लाओ तो। घोसी ने कहा, मैं आध घंटा पहले दूह चुका हूँ। हीरा सिंह ने कहा, तुम बंटा लाओ। उसके बाद साढ़े तेरह सेर दूध उसके तले से पक्का तौलकर हीरा सिंह ने घोसी को दे दिया, कहा, यह दूध सेठ जी को दे दो। फिर गौ के गले पर अपना सिर डालकर हीरा सिंह बोला, सुंदरी देख मेरी ओछी मत कर, तू यहाँ है, मैं दूर हूं तो क्या उसमें मुझे सुख है। गौ मुंह झुकाकर वैसी खड़ी रही। देखना सुंदरिया, मेरी रुसवाई न करना। गदगद कंठ से यह कहकर उसे थपथपाते हुए हीरा सिंह चला गया। पर गो अपनी विथा किससे कहे? कह नहीं पाती, इसी से सही नहीं जाती। क्या वह हीरा सिंह को रुसवाई चाहती है? उसे सह सकती है, लेकिन दूध नीचे आता ही नहीं, तब क्या करें? वह तो चढ़ चढ़ जाता है, सूख सूख जाता है। गौ बेचारी करे तो क्या? सो फिर शिकायत हो चली। आए दिन बखेड़े खड़े होने लगे। शाम इतना दूध दिया, सवेरे उससे भी कम दिया। कल तो चढ़ा ही गई थी। इतने उन्हार मुन्हार किए, बस में ही ना आई। गाय है कि बवाल है। जी को एक सामत ही पाल ली। सेठ ने कहा, क्या हीरा सिंह, यह क्या है? हीरा सिंह ने कहा, मैं क्या जानता हूँ। सेठ ने कहा, क्या यह सरासर धोखा नहीं है? हीरा सिंह चुप रह गया। सेठ ने कहा, ऐसा ही है तो ले जाओ अपनी गाय और रुपए मेरे वापस करो। लेकिन रुपए हीरा सिंह गांव भेज चुका था और उसमें से काफी रकम वहां के मकान की मरम्मत में काम आ चुकी थी। हीरा सिंह फिर चुप रह गया। सेठ जी ने कहा, क्या कहते हो? हीरा सिंह क्या कहे? सेठ जी ने कहा, अच्छा, तनख्वाह में से रकम कटती जाएगी और जब पूरी हो जाएगी तो गांव अपनी ले जाना। हीरा सिंह ने सुन लिया और सुनकर वह अपनी ड्योढ़ी में आ गया। उस ड्योढ़ी के इधर हवेली है, उधर शहर बिछा है, जिसके पास खुला मैदान है और खुली हवा है। दोनों ओर कुछ देर शून्य भाव से देखकर वह हुक्का गुड़गुड़ाने लगा। अगले दिन सवेरे से ही एक प्रश्न भिन्न भिन्न प्रकार की आलोचना विवेचना का विषय बना हुआ था। बात यह थी कि सवेरे बहुत सा दूध ड्योढ़ी में बिखरा हुआ पाया गया। उससे पहले शाम को सुंदरी गाय ने दूध देने से बिल्कुल इनकार कर दिया था।
उसे बहलाया गया, फुसलाया गया, धमकाया और पीटा भी गया था, फिर भी वह राह पर न आई थी। अब यह इतना सारा दूध यहाँ कैसे बिखरा है? यह यहाँ आया तो कहाँ से आया? लोगों का अनुमान था कि कोई दूध लेकर ड्योढ़ी में आया था या ड्योढ़ी में जा रहा था, उसके हाथ से यह बिखर गया है। अब वह दूध लेकर आने वाला आदमी कौन हो सकता है? लोगों का गुमान यह था कि हीरा सिंह ही वह व्यक्ति हो सकता है। हीरा सिंह चुपचाप था। वह तज्जित और सचमुच अभियुक्त मालूम होता था। हीरा सिंह के दोषी होने का अनुमान या कारण यह भी था कि हवेली के और नौकर उससे प्रसन्न न थे। वह नौकर के ढंग का नौकर ही न था। नौकरी से आगे बढ़कर स्वामी भक्ति का भी उसे चाव था, जो कि नौकरी के लिए असहा दुर्गुण नहीं तो और क्या है। सेठ जी ने पूछा, हीरा सिंह, यह क्या बात है? हीरा सिंह चुप रह गया। सेठ जी ने कहा, इसका पता लगाओ हीरा सिंह, नहीं तो अच्छा ना होगा। हीरा सिंह सिर झुकाकर रह गया, पर कुछ ही देर में उसने सहसा चमत्कृत होकर पूछा, रात गाय खुली तो नहीं रह गई थी? जरूर यही बात है। आप इसकी खबर तो लीजिए। घोसी को बुलाकर पूछा गया तो उसने कहा कि ऐसी चूक कभी उसके जन्म जीते जी हो ही नहीं सकती है और कल रात तो हुजूर पक्के दावे के साथ गाय ठीक तरह से बंधी रही है। हीरा सिंह ने कहा, ऐसा हो ही नहीं सकता। सेठ जी ने कहा, तो फिर तुम्हारी समझ में क्या हो सकता है? हीरा सिंह ने स्थिर होकर कहा, गाय रात को आकर ड्योढ़ी में खड़ी रही और अपना दूध गिरा गई। यह कहकर हीरा सिंह इतना लीन हो रहा था कि मानो गौ के इस दुष्कृत्य पर अतिशय कृतज्ञता में डूब गया हो। सेठ जी ऐसी अनहोनी बात पर कुछ देर भी नहीं ठहरे। उन्होंने कहा, ऐसी मसनूई बातें और से कहना। जाओ, खबर लगाओ कि वह कौन आदमी है जिसकी यह करतूत है। हीरा सिंह ड्योढ़ी में चला गया। ड्योढ़ी इस हवेली और उस दुनिया के दरमियान है, उसके लिए घर बनी हुई है। क्षणेक शून्य में देखते रहकर फिर सिर झुकाकर वह हुक्का गुड़गुड़ाने लगा। रात को जब वह सो रहा था, उसे मालूम हुआ कि दरवाजे पर कुछ रगड़ की आवाज आई। उठकर दरवाजा खोला कि देखता क्या है, सुंदरिया खड़ी है। इस गौ के भीतर इन दिनों बहुत विधा घुटकर रह गई थी। वह तकलीफ बाहर आना ही चाहती थी। हीरा सिंह ने देखा, मुंह ऊपर उठाकर उसकी सुंदरिया उसे अभियुक्त की आंखों से देख रही है, मानो अत्यंत लज्जित बनी क्षमा याचना कर रही हो। कहती हो, मैं अपराधिनी है, लेकिन मुझे क्षमा कर देना, मैं बड़ी दुखिया हूँ। हीरा सिंह ने कहा, बहिनी, यह तुमने क्या किया? कैसा आश्चर्य! देखता क्या है कि गौ मानव वाणी में बोल रही है, मैं क्या करूं?
हीरा सिंह ने कहा, बहन, तुम बेवफाई क्यों करती हो? सेठ को अपना दूध क्यों नहीं देती हो? बहिनी, वह अब तुम्हारे मालिक हैं। कहते कहते हीरा सिंह की वाणी कांप गई, मानो कहीं भीतर इस मालिक होने की बात के सच होने में उसको खुद शंका हो। सुंदरिया ने पूछा, मालिक मालिक क्या होता है? हीरा सिंह ने कहा, तुम्हारी कीमत के रुपए सेठ ने मुझे दे दिए थे, ऐसे वह तुम्हारे मालिक हुए। गौ ने कहा, ऐसे तुम्हारे यहाँ मालिक हुआ करते हैं। मैं इस बात को जानती नहीं है। लेकिन तुम मुझे प्रेम करते हो, सो तुम मेरे क्या हो? हीरा सिंह ने धीर भाव से कहा, मैं तुम्हारा कुछ भी नहीं हूँ। गौ बोली, तुम मेरे कुछ भी नहीं हो, यह तुम कहते हो। तुम झूठ भी नहीं कहते होगे, तुम जानते हो, वह मैं नहीं जानती। लेकिन मालिक की बात के साथ दूध देने की बात मुझसे तुम कैसी करते हो? मालिक हैं तो मैं उनके घर में उनके खूंटे से बंधी रहती तो हूँ। रात में भी चोरी कर आई हूँ तो भी उनकी डयोढ़ी से बाहर नहीं हूँ। पर दूध तो मेरे उतरता ही नहीं, उसका क्या करूँ? मेरे भीतर का दूध मेरी पूरी तरह बस में नहीं है। कल रात आप ही आप इतना सारा दूध यहाँ बिखर गया। मैं यह सोचकर नहीं आई थी। हाँ, मुझे लगता है कि बिखरेगा तो वह यूं ही बिखर जाएगा। तुम ड्योढ़ी में रहोगे तो शायद ड्योढ़ी में बिखर जाएगा। ड्योढ़ी से पार चले जाओगे तो शायद भीतर ही भीतर सूख जाएगा। मैं जानती हूँ इससे तुम्हें दुख पहुंचा है। मुझे भी दुख पहुंचता है। शायद यह ठीक बात नहीं हो। मेरा यहाँ तक आ जाना भी ठीक बात नहीं हो। लेकिन जितना मेरा बस है, मैं कह चुकी हूँ। तुमने रुपए लिए हैं और सेठ मेरे मालिक हैं, तो उनके घर में उनके खूंटे से मैं रह लूंगी। रह तो मैं रही ही हूँ। रुपए लेन देन से अधिकार का और प्रेम का लेन देन जिस भाव से तुम्हारी दुनिया में होता है, उसे मैं नहीं जानती। फिर भी तुम्हारी दुनिया में तुम्हारे नियम मानती जाऊंगी। लेकिन तुम अपने हृदय का इतना स्नेह देते हो, तब तुम मेरे कुछ भी नहीं हो और अपने हृदय का दूध बिल्कुल तुम्हारे प्रति नहीं बहा सकती। यह बात मैं किस विध मान लूं, मुझसे नहीं मानी जाती। सच नहीं मानी जाती। फिर भी जो तुम कहोगे वह मैं सब कुछ मानूंगी। हीरा सिंह ने विषाद भरे स्वर में पूछा, तो मैं तुम्हारा क्या है? गौ ने कहा, तो क्या मेरे कहने की बात है? फिर शब्द मैं विशेष नहीं जानती। दुख है वही मेरे पास है। उससे जो शब्द बन सकते हैं उन्हीं तक मेरी पहुंच है। आगे शब्दों में मेरी गति नहीं है। जो भाव मन में है उनके लिए संज्ञा मेरे जुटाए जुटती नहीं। पशु जो मैं हूँ, संज्ञा तुम्हारे समाज की स्वीकृति के लिए जरूरी होती होगी, लेकिन मैं तुम्हारे समाज की नहीं हूँ। मैं निरी गौ हूँ, तब मैं कह सकती हूँ कि तुम मेरे कोई हो, कोई न हो, दूध मेरा किसी और के प्रति नहीं बहेगा। इसमें मैं या तुम या कोई और शायद कुछ भी न कर सकेंगे। इस बात में मुझ पर मेरा भी बस कैसे चलेगा? तुम जानते हो मैं कितनी परवश हूँ। हीरा सिंह गौ के कंठ से लिपट कर सुबकने लगा। सुंदरिया, तो मैं क्या करूं? गौ ने कंपित वाणी में कहा, मैं क्या कहूं, क्या न कहूं? हीरा सिंह ने कहा, जो कहो मैं वही करूंगा सुंदरी, लेकिन रुपए का लेन देन है। लेकिन मेरी गौ, मैंने जान लिया कि उससे आगे भी कुछ है। शायद उससे आगे ही सब कुछ है। जो कहो वही करूंगा मेरी सुंदरिया। गौ ने कहा, जो तुमसे सुन रही हूं उससे आगे मेरी कुछ चाहना नहीं है। इतने में ही मेरी सारी कामनाएं भर गई हैं। आगे तो तुम्हारी इच्छा है और मेरा तन है मेरा विश्वास करो, मैं कुछ नहीं मांगती और मैं सब सह लूंगी। सुनकर हीरा सिंह बेहद हो आया, उसके आंसू रोके न रुके। वह गर्दन से लिपटकर तरह तरह के प्रेम संबोधन करने लगा। उसके बाद हीरा सिंह ने बहुत से आश्वासन के वचनों के साथ गौ को विदा किया। अगले दिन सवेरे उसने सेठ जी से कहा, आप मुझसे जितने महीने की चाहे कसकर चाकरी लीजिए, पर गौ आज ही यहाँ से हमारे गांव चली जाएगी। रुपए जब आपके चुकता हो जाएं, मुझसे कह दीजिएगा, तब मैं भी छुट्टी ले जाऊंगा। सेठ जी की पहले तो राजी होने की तबीयत न हुई। फिर उन्होंने कहा, हाँ ले जाओ, ले जाओ, पूरा पूरा ढाई सौ रुपये का तावान तुम्हें भरना पड़ेगा। हीरा सिंह तावान भरने को खुशी से राजी हुआ और गौ को उसी रोज ले गया।